सब्सक्राइब कीजिए phone magnet चैनल को और बेल आइकन को दबाइए। वन प्लस ने अपना flagship smartphone OnePlus six India में हुए एक इवेंट में लॉन्च कर दिया है, लेकिन खुद को फ्लैगशिप किलर कहने वाले इस कंपनी ने उन फ्लैगशिप फीचर को नहीं अपनाया जो कि हर फ्लैगशिप फ़ोन में देखने को मिलते हैं। चलिए देख लेते हैं उन फीचर को। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपेश, आप देख रहे हैं phone magnet. चलिए video की शुरुआत करते हैं। पहला फीचर है दोस्तों जो oneplus six ने अपने इस स्मार्टफोन में नहीं दिया वह I P sixty eight की रेटिंग, यानी डस्ट और वाटर प्रूफ। कंपनी ने फ़ोन को सिर्फ वाटर रेजिस्टेंट बनाया। यह फीचर मोटोरोला के बजट फ़ोन में भी देखने को मिल जाता है। वाटर रेजिस्टेंस का मतलब है दोस्तों आप फ़ोन को हल्की बारिश में इस्तेमाल कर सकते हो या कभी पानी में भीग गए हो तो भी उस पर ज़्यादा असर नहीं करता। लेकिन अगर आप इस फ़ोन को लेकर स्विमिंग पूल में सेल्फी लेना चाहते हो तो ये फ़ोन आपके लिए नहीं है। I P sixty eight feature her flagship phone में देखने को मिलता है, फिर वो सैमसंग हो या L G. I P sixty eight rating में आप फ़ोन को डेढ़ मीटर गहरे पानी में तीस मिनट तक इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा फीचर है दोस्तों जो oneplus six में नहीं देखने को मिलेगा वह है वायरलेस चार्जिंग। पिछले साल तो वन प्लस फाइव और फाइव टी में मेटल बॉडी थी, इसलिए ये फीचर कंपनी ने नहीं दिया। लेकिन इस बार तो oneplus six के तीनों वर्जन ग्लास से बने, फिर भी पता नहीं क्या कारण रहा कि वन प्लस ने अपने इस फ्लैगशिप स्मार्टफोन में वायरलेस चार्जिंग का फीचर नहीं दिया। तीसरा फीचर है जो oneplus six में देखने को नहीं मिलेगा वह है मेमोरी कार्ड सपोर्ट। हालांकि वन प्लस अपने किसी भी फ़ोन में ये फीचर नहीं देती, लेकिन चौंसठ जी बी के बेस वेरिएंट जिसमें पचास जी बी के आसपास यूजेबल मेमोरी मिलती है और आपने फोर के रिकॉर्डिंग का फीचर भी दिया, पचास जी बी की मेमोरी तो वैसे भी भर जाएगी। चौथा फीचर है दोस्तों जो oneplus six में देखने को नहीं मिलेगा वह है डुअल ओ I S, यानी ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन दोनों कैमरे में नहीं मिलेगा। आपको सिर्फ एक कैमरे में ये फीचर देखने को मिलेगा, जबकि सैमसंग नोट एट और आईफोन टेन दोनों के दोनों कैमरों में ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलता है, जिससे कि फोर के वीडियो शूटिंग करना हो या मूविंग ऑब्जेक्ट की पिक्चर क्लिक करनी हो, वह डुअल ओ एस की वजह से एकदम स्मूथ होता है। अब पांचवा पॉइंट आता है दोस्तों oneplus six की प्राइस। oneplus six के बेस मॉडल की प्राइस ही पैंतीस हज़ार रुपये, जिसमें आपको छः जी बी रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है और कोई मेमोरी कार्ड सपोर्ट भी नहीं है, जबकि एक सौ अट्ठाईस जी बी की प्राइस है चालीस हज़ार रुपये। अब तो चौदह हज़ार रुपये में भी ओप्पो ने छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल मेमोरी वाला रियलमी वन लो प्रोवाइड करवा दिया और आप चौंसठ जी बी वाले वर्जन के पैंतीस हज़ार रुपये ले रहे हो। आपने कोई इनोवेशन तो नहीं किया, वही किया जो दूसरी कंपनियां करती है, नॉच वाला डिस्प्ले दे दिया, डुअल कैमरा दे दिया, ग्लास बॉडी दे दी। ये वही फीचर हर कंपनी देती है जो कंपोनेंट मार्केट में थे उनको लेकर आपने असेंबल ही तो किया। ऐसा तो नहीं है कि आपने दुनिया का पहला नॉच वाला डिस्प्ले वाला फ़ोन बनाया हो।
अगर बेस मॉडल की प्राइस को तीस हज़ार रुपये के आसपास रखा होता तो भी कोई बात नहीं थी। अब तो ऑनर ने भी तैंतीस हज़ार रुपये में ऑनर टेन दे रहा है, वह भी ए आई फीचर के साथ और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल मेमोरी के साथ। इसके अलावा सैमसंग ए एट प्लस साढ़े बत्तीस हज़ार रुपये में छः G B RAM, I P sixty eight की rating, expandable storage, dual front camera provide करवा रहा। हालांकि फ़ोन बहुत अच्छा है oneplus six, लेकिन कुछ कमियां भी है। अगर आप वन प्लस के फ़ैन हैं और इन कमियों को नज़रअंदाज कर सकते हैं तो फिर आप ये फ़ोन ले सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो को लेकर आपके मन में कोई सवाल है सुझाव नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया, लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं रोजाना लाता रहता हूँ ऐसे वीडियो।